सोनभद्र दुद्धी कोतवाली क्षेत्र के दिघुल गांव में एक विवाहिता का ससुराल पक्ष के लोगों द्वारा सर मुंडवाए जाने से पूरे क्षेत्र में सनसनी मच गई। पीड़िता द्वारा कोतवाली में तहरीर देकर मामले में कार्रवाई की मांग की गई है। मामले को गंभीरता से लेते हुए पुलिस जांच में जुट गई है। जानकारी के अनुसार दुद्धी कोतवाली क्षेत्र के दिघुल गांव की मंती देवी ने थाने में तहरीर देकर ससुराल पक्ष के लोगों पर आरोप लगाते हुए बताया कि दहेज में साइकिल व पंखा न दिए जाने के चलते जबरिया बाल मुंडवा दिए गए। साथ ही विगत कुछ माह पूर्व से लगातार घर में प्रताड़ित किया जा रहा था। वहीं पिछले सप्ताह उसके पति विनोद सहित ससुराल पक्ष के लोगों द्वारा जबरदस्ती बाल मुंडवाने के साथ परिजनों ने कहा कि सिर पर चूना लगाकर खेत व सड़क पर कोवा हाँकने का कार्य अब इससे करवाया जाएगा। पीड़िता ने कोतवाली में प्रार्थना पत्र देकर कार्रवाई की मांग की है। वहीं लड़की का कहना है कि मेरा सिर ससुराल के लोगों के द्वारा जबरदस्ती मुंडवा दिया गया है, मुझसे रोज मारपीट करते हैं, ससुराल वाले मुझसे साइकिल और पंखे की मांग करते हैं।
क्या नाम है आपका?
बनता।
जो आपका सर का बाल मुड़वाया गया था, क्या मामला था?
पकड़ के छोला गए।
क्यों?
ठीक है, छोड़ दे उधर के।
कौन कौन पकड़ के वो किया था?
हमार सास मालिक और सब कोई मिल के अब छुड़वाए हैं धर पकड़ के।
दहेज वहेज भी मांगते थे क्या?
हाँ, पंखा साइकिल मांग रहे हैं, साइकिल पंखा दो तब इसको रखेंगे।
मारपीट भी करते थे?
हाँ, मारपीट करते हैं।
सर, दुद्धी थाना क्षेत्र में दीगुल गांव में एक महिला के बाल जो है उसके ससुराल वालों द्वारा काट दिया जाने की बात आ रही है। मामला दहेज का बताया जा रहा है। सर, इसमें क्या कार्रवाई की जा रही है?
कल तहसील दिवस के समय एक महिला दिघुल गांव से एक प्रार्थना पत्र लेकर के आई थी, जिसमें उसके द्वारा अपने सास और पति द्वारा प्रताड़ित किए जाने की बात लिखी गई थी और ये भी बताया गया कि उसके बाल मुड़वा दिए गए हैं। इस संबंध में प्रभारी निरीक्षक द्वारा जांच की गई तो उन्होंने बताया कि महिला अल्पबुद्धि की है और उसका पति दिव्यांग है दोनों पैर से। इस संबंध में जांच की जा रही है, अभियोग पंजीकृत करके कार्रवाई की जाएगी।